जैसे कि हमने इस वीडियो में बताया था 25 दिन में पैसा डबल यह एक मीम था बेसक से हमने इस पे लगाया था लेकिन इस स्टॉक ने सही में पैसा डबल किया है वो भी 60 दिन के अंदर बिल्कुल प्रूब दिखाएंगे यहां पे आप देख सकते हैं यह स्टॉक हमने जब आपको बताया था इस स्टॉक की करेंट वैल्यो चलनी थी 70 रूपए ठीक है और नाम तक वो कुल है अगर आप यहां देखना चाहोगे देट थी मार्च फोर की अब यहां पे आपको चार्ट पे लेके आजाते हैं सबसे पहले यह रही हमारी डेट जब हमने यह बताया था यह पूरा एक टाइम करेक्शन जोन या इस्टेवल जोन होते हैं स्टॉक के कंफरेवल जोन वहां चल रहे थे यहां से यह स्टॉक ने डाइरेक्ट रूप दिया था पूरा इसका हाइप था 136 का 136 के उपर अगर मैं परसेंटेस करेंट करूं तो 95 परसेंट का गेन मिलता है जिन्होंने भी लिया होगा यह उन्होंने इतना गेन कमाया होगा और है लाकि यह इस्टॉक परची दिन में तो नहीं लेकिन हाँ 61 दिन में यहां तक पहुचा था और अभी यह करेक्शन जोन में है तो मैं आपको चाहता हूं कि यहां पर आज दुबारा से इस स्टॉक के उपर हम पुरी देगे से एक बार देखे कि क्या क्या कंडिसन और यहां पर बंती उने जर आ रगती है क्या क्या चेंजिस आये हैं उस समय शाठी दिन के बाद अभी क्या यहां पर सीनेड्यों आता है तो सबसे पहले तो हमारा जो सबसे बड़ा अंतर है पी के अंदरी कमाया है यानि यहाँ पे जो रिजल्स आए है जिसके होदर से पी वापी से उतना ही रहिया है जितना पहले था तो यह एक अच्छी बात है अभी भी इसके अंदर बहुत है बहुत है लेकिन हाँ लॉंग तर्म के लिए है क्योंकि अभी जो स्टॉक है वो अल्टाइम हाई के लॉंग के अंदर है क्योंकि वो 24 का लो है और यह स्टॉक सर्किट स्टॉक है तो यहाँ पे आपको बहुत अच्छी करेक्शन भी देखने को मिल सकती है लेकिन हाँ यहाँ पे एक की शियोर है कि यहाँ पे करेक्शन नहीं आगी विकॉज कंपनी जो है एडिवल ओल्स के सकते थे उनके अगेंस अभी वोर्ट चल रहा है तो अभी फिलाल एडिवल ओल्स कंपनियों के लिए अभी किसी भी तरीके की कोई करेक्शन मुझे देखते हुई नजर नहीं आ रही नहीं अर्नी से अंदर नहीं श्टॉक से अंदर क्या देखेगा अभी श्टॉक के अनल इयर भी देखूँ तो यह नुए नियर निम बहुत ज्यादा है 19 पका 58 प्रॉफिट कर लिया और 2068 का कमपनी ने प्रॉफिट चुथा वो भी इंक्रीज किया है ज्यादा निंक्रीज नहीं हुआ से लेकिन हाँ यहाँ पर प्रॉफिट इंक्रीज होता हुग नजर आया कि कंपनी के अगर पर्मोटर्स की बात कहने तो कंपनी के पर्मोटर्स ने यहां पर मार्च कॉर्टर के अंदर होल्डिंग्स इंक्रीज की है यह दिखाता है कि इतना कॉंफिडेंस है कंपनी के पर्मोटर्स को और अगर यह मार्च कॉर्टर के अंदर इंक्रीज हुआ है तो य चलती रहेगी जिस तरीके की global shortage चल रही है, जिस तरीके की trade wars चल रही है और जो war situations है, उसकी विज़र से ये shortage maintain रहने वाली है कुछ सालों तक, यहाँ पर आप देखिएगा, जो stock अभी correction में आ रहा है अभी फिलाल मैं आपको एक levels आपको बता दू, सबसे उपर का levels है वो तो आपका सेम रहेगा 136 का, जो आपका all time high है, यह levels नहीं देखने, आपको नीचे की side levels देखने है जो नीचे की side stock अगर आ रहा है, तो 99 पर आप जरूर अपना stop loss जरूर मेंटेन कीजिएगा यहां से नीचे अगर correction होता है, तो यह आपके 70 rupees के आप आस्वापी से जाता हो नजर आएगा इसलिए मैं आज यह video बना रहा हूँ कि stop loss अपना maintain कीजिए अभी यहां पे correction चल रहा है, तो correction कहीं भी जा सकता है, क्योंकि stock है circuit वाला और यहां पे शर्गीर लगते हैं, तो आप निकल नहीं पाऊँगे, अगर मैं बात करूँ तो अगर यहां से अगर आपको stock buy ही करना है अपनी quantity increase कीजिएगा, double कर लीजिएगा, बेशक से बेच लीजिए अभी उसके बाद आप वहां पर double कर सकते हैं, average price आपको और कम हो सकता है अब यहां पर बता दू, MECD के अंतर क्या करेक्शन चल लिए, MECD में movement आपको पता लग जाएगी, तो अब भी फिला, जब हमने इस shock दिया था, almost यहां पर bullish cross over हुआ था, और वहां से, यह bullish cross over हुआ था, अपना अच्छा गासा gain यहां पर मिला, 100% के आसपास, उसके बाद अब यहां पर जो correction आ रही है, वहीं से, जो all time high जो हमारा था, वहां से correction आते हुए नजर आ रही है, अभी किसी तरी की reversal यहां पर नजर नहीं आ रही है, वापी से reversal होने की कोशिज थी, लेकिन वापी से, यहां पर correction मौझूद है, तो जुरूर आप इस shock को follow कीजिए, अच आपको मिल जाती है, जो हमें market से related है, और हम आपको कुछ stocks बताते हैं, जो कि multi buzzards हो सकते हैं, future में और अभी भी आपके पास बहुत अच्छे stock growth मौझूद होंगे, क्योंकि correction चल लिए market में, जिसके उदों से बहुत सारे stocks होंगे, जो हम अपने channel पर ला रहे हैं, जो कि अच झाल